Hello everyone, this is Prachi Gupta and I welcome you all. Java for beginner series में आज हम exception handling डिस्कस करेंगे। Exceptions क्या होते हैं Java में, उनको हम किस तरीके से हैंडल करते हैं, try catch finally keywords इनका क्या मतलब होता है exception handling में, इन्हें हम कैसे यूज करते हैं exceptions को हैंडल करने के लिए, इन सारी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और इनको हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे। इस सीरीज के पहले की वीडियोज अगर आपने नहीं देखे तो उन्हें जरूर देखें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करें और वीडियो को एंड तक देखें। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। Exception handling पर डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा ये समझते हैं कि एरर्स कितने टाइप के होते हैं। जब हम कोड राइट करते हैं तो हमें कितने टाइप के एरर्स मिल सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट टाइप, जो सबसे फर्स्ट टाइप एरर का वो है Compile time error, जिसे हम चेक्ड एरर भी कहते हैं। तो जब भी हम कोड राइट करते हैं तो उसको रन करने से पहले हम कंपाइल करते हैं, फिर उसके बाद रन करते हैं। तो जैसे हम कोड को कंपाइल करते हैं तो जो भी Compile time Errors होते हैं, कंपाइल करने के टाइम पे जो एरर्स आते हैं, उन एरर्स को हम Compile time error कहते हैं। इनको इनको कंपाइलर क्या करता है, Compile time पे ही चेक कर लेता है। रन करने से पहले ही जब हम कंपाइल करते हैं तो कंपाइलर उसको Compile time पे ही चेक कर लेता है, इसीलिए इसको चेक्ड एरर भी कहा जाता है। अभी Compile time error या चेक्ड एरर दो टाइप के हो सकते हैं। पहला टाइप है सिंटेक्स एरर। अब सिंटेक्स एरर क्या होता है, एक एग्जांपल लेते हैं कि हमें एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करना है, तो हम कैसे डिक्लेयर करेंगे, उसके लिए स्टेटमेंट क्या होगा, सिंटेक्स क्या होगा। हम राइट करेंगे इंट, क्योंकि हमें इंटीजर टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करना है, और फिर वेरिएबल का नाम और लास्ट में सेमीकॉलन से स्टेटमेंट एंड। तो ये है इसका करेक्ट सिंटेक्स, एक वेरिएबल डिक्लेयर करने का ये है करेक्ट सिंटेक्स। मगर अगर हमने इसकी जगह हमने लिख दिया I N और ए और फिर सेमीकॉलन लगा दिया, तो यहाँ पे सिंटेक्स एरर हो गया। हम यहाँ पे टी लगाना भूल गए, हमने इन लिख दिया, हमने यहाँ पे इंट नहीं लिखा। तो इस तरीके के जो एरर्स होते हैं इनको सिंटेक्स एरर कहते हैं। इसे कंपाइलर Compile time पे ही डिटेक्ट कर लेता है और डेवलपर को पता चल जाता है कि यहाँ पे ये एरर है। तो ये इन एरर को हम Compile time error कहते हैं, जो ये सिंटेक्स एरर है। अब नेक्स्ट टाइप का एरर है semantic error. Semantic error semantic error वो एरर हो सकते हैं, इसके लिए एग्जांपल हो गया अनडिक्लेयर्ड वेरिएबल, कि हमने वेरिएबल को यूज कर लिया बिना डिक्लेयर किए हुए। फॉर एग्जांपल हमने a is equal to b plus c किया, पर हमने a b c in variables को हमने डिक्लेयर ही नहीं किया, तो ये हो गया अनडिक्लेयर्ड वेरिएबल, ये एक सिमेंटिक एरर है। दूसरा एग्जांपल हो सकता है multiple declaration of variable in a scope. For example हमने यहाँ पे इंट ए लिख दिया एक बार, फिर और इंट ए लिख दिया एक बार, और फिर कुछ स्टेटमेंट के बाद हमने फिर से इंट ए डिक्लेयर कर दिया, तो यहाँ पे दो बार हमने सेम वेरिएबल को डिक्लेयर कर दिया, दोनों सेम टाइप से डिक्लेयर कर दिया, तो यहाँ पे एरर आ गया, सिमेंटिक एरर आएगा, ये हो जाएगा multiple declaration of variable in a scope. तीसरे टाइप का सिमेंटिक एरर हो सकता है टाइप मिसमैच एरर, जिसमें हमने एक वेरिएबल डिफाइन किया इंट ए टाइप का, हमने एक ए वेरिएबल डिफाइन किया जो इंट इंटीजर टाइप का वेरिएबल, और इस इंटीजर टाइप के वेरिएबल में हम एक स्ट्रिंग डेटा स्टोर कर दें, हम एक स्ट्रिंग वैल्यू स्टोर कर दें, तो यहाँ पे टाइप मिसमैच हो गया। ये वेरिएबल है स्ट्रिंग टाइप को, हम इसमें वैल्यू स्टोर कर रहे हैं स्ट्रिंग, सॉरी ये वेरिएबल है इंटीजर टाइप का और हम इसमें वैल्यू स्टोर कर रहे हैं स्ट्रिंग टाइप का, तो यहाँ पे टाइप मिसमैच हो गया। वेरिएबल का टाइप और जो हम वैल्यू स्टोर कर रहे हैं वो ये दोनों मिसमैच हो रहे हैं, तो इस टाइप के एरर्स को भी हम सिमेंटिक एरर कहते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे सिमेंटिक एरर के और सिंटेक्स एरर के। अब नेक्स्ट टाइप का जो एरर है वो है रन टाइम एरर। तो जो एरर Compile time पे कैच नहीं हो पाते हैं उन्हें हम रन टाइम एरर कहते हैं। जिन एरर को कंपाइलर कैच नहीं कर पाता वो रन टाइम पे ही पता चलता है, Compile time पे हमें पता नहीं चल पाता, उनको हम रन टाइम एरर कहते हैं या फिर हम अनचेक्ड एरर कहते हैं, क्योंकि इन एरर्स को कंपाइलर Compile time पे चेक नहीं कर पाता, इसलिए इसको हम अनचेक्ड एरर भी कहते हैं। तो रन टाइम एरर्स को ही हम exception एरर कहते हैं। जो एरर रन टाइम पे आते हैं उन एरर को ही हम exception एरर कहते हैं। तो जब भी exception एरर आता है वो इस तरीके का इवेंट है जो प्रोग्राम के फ्लो, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के फ्लो को इंटरप्ट कर देता है। Exception Errors वो एरर्स होते हैं, वो एक इवेंट्स होते हैं जो प्रोग्राम के फ्लो को इंटरप्ट कर देते हैं, हॉल्ट कर देते हैं, वहीं पे रोक देते हैं प्रोग्राम के नॉर्मल फ्लो के एग्जीक्यूशन को। तो उन एरर्स को हम रन टाइम एरर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अर्थमेटिक exception हो सकता है, नल पॉइंटर exception हो सकता है, divide division by zero exception हो सकता है। तो ये सारे exceptions हैं जो रन टाइम पे हमें मिलते हैं। वो एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में हमें मिलता है, हमें उसको जो रन टाइम पे थ्रो किया जाता है। It's an object which is thrown at run time. तो रन टाइम एरर्स क्या होते हैं, exceptions क्या होते हैं, एक ऑब्जेक्ट होते हैं जो रन टाइम पे थ्रो किए जाते हैं। Exceptions are object which is thrown at run time. तो ये exceptions को हमें हैंडल करना होता है अपने कोड में। तो हम कह सकते हैं कि exceptions is an abnormal condition और event that interrupts the execution of program instruction and disrupts the normal flow of program. जो प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन को इंटरप्ट कर देता है, प्रोग्राम के इंस्ट्रक्शंस जो भी हमने राइट किए हैं, स्टेटमेंट्स राइट किए हैं, उनको इंटरप्ट कर देता है और प्रोग्राम के फ्लो को डिस्टर्ब कर देता है। मगर इन exceptions को हमें हैंडल करने की क्या जरूरत होती है, अब हम ये समझते हैं। Exceptions को हमें क्यों हैंडल करना पड़ता है, इसको समझने के लिए हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया है। हमने एक कोड ब्लॉक लिया है जिसमें यहाँ पे मल्टीपल स्टेटमेंट्स हैं, स्टेटमेंट वन से लेके स्टेटमेंट टेन तक। तो कोड राइट करने के बाद हमने कोड को कंपाइल किया। अब कंपाइल करते टाइम हमें कोई भी एरर नहीं आया, कोई भी Compile time एरर नहीं आया, तो उसके बाद कोड एग्जीक्यूट होगा। तो जब हम कोड एग्जीक्यूट करते हैं तो Java में कोड का एग्जीक्यूशन कैसे होता है, लाइन बाय लाइन होता है।
Java में कोड का एग्जीक्यूशन लाइन बाय लाइन होता है। फर्स्ट स्टेटमेंट वन रन होगा, फिर स्टेटमेंट टू रन होगा, इस तरीके से statements one after another run होंगे। तो पहले स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट हो गया, टू एग्जीक्यूट हो गया, थ्री एग्जीक्यूट हो गया, फोर हो गया, वन टू थ्री फोर तो एग्जीक्यूट हो गया। जैसे ही स्टेटमेंट फाइव एग्जीक्यूट होने का टाइम आया, एग्जीक्यूट हो रहा था, तो उसमें क्या हुआ, यहाँ पे run time run time error आ गया, जिसको हम exception एरर भी कहते हैं। यहाँ पे रन टाइम एरर आ गया, तो अब क्या होगा, वन टू थ्री फोर तो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गए, मगर जैसे ही स्टेटमेंट फाइव एग्जीक्यूट हुआ, यहाँ पे रन टाइम एरर आ गया, exception एरर आ गया। तो क्या होगा अगर हम exception को हैंडल नहीं करेंगे, अगर हम exception को हैंडल नहीं करेंगे तो फाइव के बाद जितने भी स्टेटमेंट्स हैं सिक्स सेवन एट नाइन टेन, इनका एग्जीक्यूशन नहीं हो पाएगा अगर हम इस exception को हैंडल नहीं करेंगे तो। इसीलिए हमें exceptions को हैंडल करना पड़ता है अपने कोड में, ताकि कोड का कोड के एग्जीक्यूशन का फ्लो रुके नहीं, इंटरप्ट ना हो, प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन इंटरप्ट ना हो, सारे स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो। इसीलिए हमें exceptions को हैंडल करना पड़ता है कि अगर किसी स्टेटमेंट में exception आए तो उस स्टेटमेंट के exception की वजह से प्रोग्राम के का फ्लो डिस्टर्ब ना हो, कोड का एग्जीक्यूशन हॉल्ट ना हो। तो ये रीजन है कि हमें exceptions को हैंडल करना पड़ता है। तो अभी तक हमने ये समझ लिया कि कितने टाइप के एरर्स हो सकते हैं। Compile time एरर हो सकता है, रन टाइम एरर हो सकता है। Compile time एरर और रन टाइम एरर में क्या डिफरेंस है, रन टाइम एरर को ही हम exception एरर कहते हैं, ये भी हमने समझ लिया। और हमने ये भी समझ लिया कि हमें exception Errors को क्यों हैंडल करना पड़ता है, हमें exception Errors को क्यों हैंडल करना पड़ता है, हमने ये भी समझ लिया। अब हम ये समझते हैं कि exceptions को हम किस तरीके से हैंडल करते हैं Java में। Java कोड जब हम राइट करते हैं तो उसको हम किस तरीके से हैंडल करते हैं exceptions को, अब हम ये समझते हैं। तो Java में exceptions को हैंडल करने के लिए कुछ कीवर्ड्स हैं हमारे पास, try, catch, finally, throw and throws keyword. इन कीवर्ड्स को यूज करते हैं हम exception handling में। आज के वीडियो में हम try, catch and finally इन तीनों कीवर्ड्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे। इनको हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे, यूज करके देखेंगे कि किस तरीके से इनको यूज करके हम exceptions को हैंडल करते हैं। थ्रो एंड throws keyword, इन दोनों कीवर्ड को हम सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके भी देखेंगे। आज की वीडियो में इनको हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम Try keyword से। Try keyword हम उस कोड ब्लॉक के लिए यूज करते हैं, Try keyword हम उस कोड ब्लॉक के लिए यूज करते हैं जहां हमें लगता है कि exception आ सकता है। तो try keyword is used to specify a block where we should place an exception code. तो ट्राई ब्लॉक के अंदर हम उस कोड को रखते हैं जिस कोड में exception आने के चांसेस होते हैं, उन कोड ब्लॉक को हम Try keyword के अंदर रखते हैं।
ट्राई ब्लॉक कभी भी अकेला हम यूज नहीं करते, ट्राई कीवर्ड कभी भी अकेले यूज नहीं होता। Try block must be followed by either catch और finally. अगर हम ट्राई कीवर्ड यूज कर रहे हैं तो उसके बाद कैच या finally, इन दोनों में से कोई एक कीवर्ड जरूर हमें यूज करना है। ट्राई कीवर्ड कभी भी अकेले यूज नहीं किया जाता। It means that we can't use try block alone. ये हमें याद रखना है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंटरव्यू में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये हमें याद रखना है। Try block can't be used alone. अगर हम ट्राई ब्लॉक यूज कर रहे हैं तो हमें उसके बाद कैच या finally कीवर्ड जरूर यूज करना है। तो ये तो था ट्राई ट्राई कीवर्ड के बारे में। अब नेक्स्ट आता है catch keyword. The catch block is used to handle the exception. तो जो भी exception हमने ट्राई ब्लॉक के अंदर डाला है, जो भी कोड हमें लगता है कि exception आ सकता है, उस कोड में अगर exception आता है तो उस exception को हैंडल करने के लिए हम catch keyword यूज करते हैं या कैच ब्लॉक यूज करते हैं। कैच ब्लॉक के पहले ट्राई ब्लॉक होना मैंडेटरी है। कैच ब्लॉक अकेले हम यूज नहीं कर सकते। कैच ब्लॉक हम अकेले यूज नहीं कर सकते। It must be preceded by try block. Catch block के ऊपर ट्राई ब्लॉक होना मैंडेटरी है। कैच ब्लॉक अकेले हम यूज नहीं कर सकते। And it can be followed by finally later. Catch block के ऊपर ट्राई ब्लॉक होना मैंडेटरी है, पर finally ब्लॉक भी, finally ब्लॉक भी हम ले सकते हैं, पर ये मैंडेटरी नहीं है। It can be followed by finally block. Finally block अगर हम नहीं भी डालेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर कैच ब्लॉक के ऊपर ट्राई ब्लॉक होना मैंडेटरी है, क्योंकि हम कुछ exception अगर आएगा तो आएगा तभी तो हम कैच ब्लॉक यूज करेंगे, इसीलिए कैच ब्लॉक के ऊपर ट्राई ब्लॉक होना मैंडेटरी है, पर उसके कैच ब्लॉक के बाद finally ब्लॉक हम यूज कर सकते हैं, वो मैंडेटरी नहीं है मगर यूज कर सकते हैं। तो इन पॉइंट्स को हमें याद रखना है क्योंकि इंटरव्यूज में इनसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद आता है finally कीवर्ड। उसके बाद आता है finally keyword. Finally block is used to execute the necessary code of program. Finally block is used to execute the necessary code of program. It is executed whether an exception is handled or not. तो जब भी हम किसी exception को ट्राई ब्लॉक में हैंडल करते हैं, ट्राई ब्लॉक में हम डालते हैं, तो हो सकता है कि exception अकर हो और हो सकता है नहीं भी हो। तो अगर exception अकर होगा तब तो वो कैच ब्लॉक में जाएगा, मगर exception अकर नहीं होगा तो finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो exception अकर हो चाहे नहीं हो, finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होना ही होना है। अगर exception अकर होगा तो पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, फिर finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, और exception अकर नहीं होगा तो कैच ब्लॉक स्किप हो जाएगा और सीधा finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं।
तो आप लोगों को और भी क्लियर हो जाएगा। Try catch finally को हम इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं। अब यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल लिया है। अब आप इस डायग्राम पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले है ट्राई कीवर्ड, ट्राई ब्लॉक है ये। अब इस ट्राई ब्लॉक में यहाँ पे हमने एक स्टेटमेंट राइट किया। इस स्टेटमेंट में exception अकर होने के चांसेस हैं। तो जब भी ट्राई ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, तो exception अकर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर अकर नहीं हुआ exception, विदाउट exception, अगर exception अकर नहीं होता है यहाँ पे, ये बिल्कुल सही चलता है। जो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे राइट किया है इसमें कोई exception नहीं आता, कोई रन टाइम एरर नहीं आता, बिल्कुल सही एग्जीक्यूट होता है। तो ये कैच वाला जो ब्लॉक है ये एग्जीक्यूट नहीं होगा, सीधा finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। अगर exception नहीं आता है इस स्टेटमेंट में, अगर exception नहीं आता है जिसको हम ट्राई ब्लॉक के अंदर डाल रहे हैं, इस स्टेटमेंट में कोई exception नहीं आता रन टाइम पे, तो सीधा finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा और ये वाला जो ब्लॉक है ये बाईपास हो जाएगा, स्किप हो जाएगा। ये वाला जो ब्लॉक है ये स्किप हो जाएगा। मगर अगर exception आता है, ये विथ exception वाला एग्जाम्पल है, अगर यहाँ पे जो हमने ट्राई ब्लॉक में हमने जो स्टेटमेंट राइट किया है इसमें अगर कोई exception अकर होता है रन टाइम पे, कोई रन टाइम पे एरर आ जाती है इस, इस वाले स्टेटमेंट में, कोड में, तो पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद फिर फाइनल ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। अगर यहाँ पे इस स्टेटमेंट में exception आता है, इस स्टेटमेंट में exception आता है, तो पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, फिर फाइनल ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। और अगर exception नहीं आता है, जो ये वाला एग्जांपल है, जो ये वाला एग्जांपल है, अगर exception नहीं आता तो ट्राई ब्लॉक के बाद पहले ट्राई ब्लॉक होगा, ये बाईपास हो जाएगा और फिर दूसरा फाइनल ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये होगा एग्जीक्यूट और ये होगा, ये वाला कैच ब्लॉक बाईपास हो जाएगा अगर exception नहीं आता है। तो कैच ब्लॉक तभी एग्जीक्यूट होता है जब कोई exception अकर होता है। कैच ब्लॉक तभी एग्जीक्यूट होता है जब कोई exception अकर होता है। अगर exception अकर नहीं होता है तो कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब इन तीनों को हम, इन तीनों कीवर्ड को हम प्रैक्टिकली कैसे यूज करेंगे हम इसको समझते हैं। इसके लिए हम Eclipse IDE ओपन करते हैं।
प्रैक्टिकल के लिए हमने Eclipse IDE ओपन कर लिया। हमने इसमें ऑलरेडी एक Java प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है। Java प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए हम करते हैं फाइल, न्यू Java प्रोजेक्ट और यहाँ हम देंगे प्रोजेक्ट का नाम और फिर हम क्लिक करेंगे फिनिश पे, तो Java प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। अभी मैं इसे कैंसिल कर रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक Java प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है। अब आज के प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम एक पैकेज क्रिएट करते हैं। एसआरसी फोल्डर पे हमने राइट क्लिक किया, न्यू पैकेज, यहाँ हम पैकेज का नाम दे देते हैं सेशन 17 दे दिया हमने और हम क्लिक करेंगे फिनिश पे। तो ये देखिए सेशन 17 के नाम से एक पैकेज क्रिएट हो गया। अब हम Java कोड राइट करने के लिए हमें क्लास क्रिएट करना है। तो पैकेज पे हमने राइट क्लिक किया, सेशन 17 पैकेज पे हमने राइट क्लिक किया, देन न्यू क्लास और यहाँ दे देंगे क्लास का नाम, हम दे देते हैं exception हैंडलिंग एग्जाम्पल। चूँकि हमें मेन मेथड चाहिए तो हम यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन को चेक कर देते हैं एंड फिनिश। तो हमने यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर ली exception handling एग्जाम्पल के नाम से और हमने एक मेन मेथड ऐड कर लिया। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं अर्थमेटिक exception का। हम डिवीजन बाय जीरो का एग्जाम्पल लेते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, एक हम वेरिएबल क्रिएट करते हैं रिजल्ट इक्वल्स, और हम हंड्रेड को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं। तो हम हंड्रेड को ज़ीरो से डिवाइड डिवाइड करेंगे तो ये division by zero arithmetic exception यहाँ पे अकर होगा। और इसके बाद हम एक प्रिंट स्टेटमेंट राइट करते हैं। तो ये दो स्टेटमेंट है हमारे इस कोड ब्लॉक में। अब हम एग्जीक्यूट करते हैं इसे right click, run as Java application. तो ये देखिए, जैसे ही इस स्टेटमेंट पे exception अकर हुआ, रन टाइम एरर आया, प्रोग्राम हमारा वही रुक गया। आगे का जो स्टेटमेंट था प्रिंट स्टेटमेंट हेलो Java, ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ। अब हम अगर इसे ट्राई कैच ब्लॉक में अगर हम इसको हैंडल कर लेंगे तो ये प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन को स्टॉप नहीं करेगा, हॉल्ट नहीं करेगा और ये नेक्स्ट स्टेटमेंट भी एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो अब करके देखते हैं। तो इस स्टेटमेंट को जिसमें हमें लग रहा है कि exception आ सकता है, हमने इसको ट्राई ब्लॉक के अंदर ले लिया क्योंकि हमें पता है इस स्टेटमेंट में exception आएगा, और फिर हम इसे कैच कर लेते हैं क्योंकि ट्राई ब्लॉक कभी भी अकेले यूज हम नहीं कर सकते। Try block try block can't be use alone. इसके बाद कैच या finally कीवर्ड हमें यूज करना ही है, ये मैंडेटरी है। तो यहाँ पे exception को हमें कैच करना है। तो exception है हमारा arithmetic exception. Arithmetic exception exception को कैच करने का हमारा ये स्टेटमेंट होता है। यहाँ पे exception का टाइप और फिर उसका एक वेरिएबल टाइप, और यहाँ हम exception को हम प्रिंट कर लेते हैं। System dot out dot print L N. इसको हमने स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके यहाँ पे इसको प्रिंट कर लिया, जो भी exception है उसको। अब हम इस कोड को एग्जीक्यूट करके देखते हैं देखते हैं कि हमारा जो ये exception के बाद वाला जो ये कोड है, ये कैच के बाद जो हमने कोड लिखा है हेलो Java, ये एग्जीक्यूट होता है कि नहीं होता। क्योंकि जब हमने ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ नहीं किया था तब तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट नहीं हुआ था, क्योंकि इस स्टेटमेंट में exception अकर हुआ था।
अब हमने try catch यूज़ करके हमने exception को हैंडल कर लिया और हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये देखिए जो भी exception आया वो यहाँ पे प्रिंट हो गया, क्योंकि यहाँ पे हमने exception को कैच करके हमने प्रिंट किया है, तो जो भी exception आया वो यहाँ पे प्रिंट हो गया। Java dot lang dot arithmetic exception division by zero का exception आया वो यहाँ पे प्रिंट हो गया। और प्रिंट होने के बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट जो लाइन था कोड का स्टेटमेंट था जो नेक्स्ट कोड ब्लॉक में वो भी एग्जीक्यूट हो गया। तो इसलिए exception को हैंडल करना ज़रूरी होता है ताकि हमारा जो कोड का एग्जीक्यूशन है वो इंटरप्ट ना हो, वो हॉल्ट ना हो। तो ये तो हमने एक एग्जाम्पल लिया अर्थमेटिक exception का। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं रन टाइम एरर का। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम नल पॉइंटर exception का। तो इस कोड ब्लॉक को हम कमेंट कर देते हैं, नल पॉइंटर exception. अब हम इसका एग्जाम्पल लेते हैं। अगर किसी वेरिएबल में अगर किसी वेरिएबल में नल वैल्यू असाइंड है और हम उस वेरिएबल पे कुछ हम ऑपरेशन करेंगे तो हमें नल पॉइंटर exception मिलेगा। अगर किसी वेरिएबल में नल वैल्यू असाइंड है, नल वैल्यू असाइंड है और हम उस वेरिएबल पे कोई ऑपरेशन करेंगे तो हमें नल पॉइंटर exception अकर होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम एक स्ट्रिंग वेरिएबल लेते हैं और यहाँ पे हम नल वैल्यू असाइन कर देते हैं इस वेरिएबल में। तो हमने यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट किया है स्ट्रिंग टाइप का, वेरिएबल का नाम दे दिया है एस और इसमें हमने नल वैल्यू असाइन की। अब इस वेरिएबल में नल वैल्यू असाइंड है और इस वेरिएबल पे हम कुछ ऑपरेशन करते हैं। हम ऐसा करते हैं, हम इसमें इसका लेंथ प्रिंट करते हैं, एस डॉट लेंथ। अब चूंकि इस वेरिएबल में नल वैल्यू असाइंड है और हम इस पे ऑपरेशन कर रहे हैं, इसका लेंथ प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमें नल पॉइंटर exception मिलेगा। एग्जीक्यूट करके देखते हैं क्या होता है, exception अकर होता है कि नहीं। ये देखिए यहाँ पे exception अकर हुआ, नल पॉइंटर exception. अब हमें इसको try catch ब्लॉक में हैंडल करना है, तो कैसे करेंगे? ट्राई, ये है हमारा statement, catch null pointer exception, और जो भी exception आएगा हम उसको प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट स्टेटमेंट राइट किया हमने और हमने exception को यहाँ प्रिंट कर लिया। अब exception आने के बाद हमें हमारा जो भी कोड एग्जीक्यूट करना है, एक और प्रिंट स्टेटमेंट लिख लेते हैं। हेलो Java लिख लिया हमने।
तो अब जैसे exception अकर होगा यहाँ पे, ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, यहाँ पे exception कैच होगा, exception प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद हमारा नेक्स्ट लाइन जो भी है स्टेटमेंट कोड का वो एग्जीक्यूट होगा। अब इसे एग्जीक्यूट करते हैं, right click, run as Java application. तो ये देखिए exception अकर हुआ, नल पॉइंटर exception अकर हुआ, exception को हमने कैच किया, प्रिंट किया, ये प्रिंट स्टेटमेंट की वजह से यहाँ पे ये प्रिंट हो गया और उसके बाद जो अगला स्टेटमेंट था वो एग्जीक्यूट हो गया। तो ये होता है नल पॉइंटर exception. अगर किसी वेरिएबल में नल वैल्यू अगर हम उस पर ऑपरेशन करें तो नल पॉइंटर exception अकर होता है। अब एक और एग्जांपल लेते हैं रन टाइम exception का। इंटीजर, इंटीजर डॉट पार्स इंट और यहाँ पे स्ट्रिंग वेरिएबल का रेफरेंस, स्ट्रिंग का रेफरेंस वेरिएबल हमने एंटर कर दिया। अब यहाँ पे exception आएगा और इसके बाद हमने यहाँ पे इस स्टेटमेंट को हम इसके बाद इस ऑपरेशन के बाद यहाँ राइट करते हैं। और जो पहले वाला जो हमने try catch ब्लॉक डाला है नल पॉइंटर exception के लिए, हम इसको कमेंट आउट कर देते हैं अभी के लिए, क्योंकि हम यहाँ पे नंबर फॉर्मेट exception का एग्जांपल देख रहे हैं। तो हमने पहले वाला try catch ब्लॉक हमने कमेंट कर दिया। अब यहाँ पे exception अकर होगा क्योंकि यहाँ पे हम पार्स इंट कर रहे हैं, यहाँ पे हमने स्ट्रिंग वेरिएबल दिया, मगर जो इसमें डेटा स्टोर्ड है वो स्ट्रिंग डेटा स्टोर्ड है, कैरेक्टर डेटा स्टोर्ड है। इसको हम इंटीजर में पार्स नहीं कर सकते। यहाँ पे नंबर फॉर्मेट मिसमैच है, हम इंटीजर में कैसे पार्स कर सकते हैं एबीसी को, हम नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पे exception तो आएगा ही आएगा। तो हम क्या करेंगे, हम इस स्टेटमेंट को हम try catch ब्लॉक के अंदर ले लेते हैं और पार्स करने के बाद हम यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट राइट कर देते हैं। जो भी इंटीजर वैल्यू हमें उसको प्रिंट करना है, system dot out dot print L N, और यहाँ पे हमने इंटीजर वैल्यू को प्रिंट कर लिया। तो ये जो हमारा ब्लॉक है, इस ब्लॉक में हमारे exception आने के चांसेस है, तो इसको हम ट्राई ब्लॉक के अंदर रख लेते हैं क्योंकि इस कोड ब्लॉक में exception आ सकता है। अब जो exception, अब ट्राई के बाद, ट्राई के बाद हमें कैच या finally ब्लॉक हमें यूज़ करना ही करना है। तो यहाँ पे हम exception को कैच करने के लिए हमने यहाँ पे एक कैच ब्लॉक एंटर कर दिया और यहाँ पे जो हमारा exception है हम उसका वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे exception है नंबर फॉर्मेट exception, ऑब्जेक्ट का इसका रेफरेंस वेरिएबल हमने यहाँ पे दे दिया, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज। जो भी exception आया है हम उसको प्रिंट कर लेते हैं, ई डॉट टू स्ट्रिंग को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हमने यहाँ प्रिंट कर लिया exception मैसेज को। अब exception आने के बाद हमें क्या करना है, ये स्टेटमेंट को प्रिंट करना है हेलो Java.
तो ये हो गया हमारा code complete number format exception का। हमने ट्राई किया इन स्टेटमेंट को, अगर स्टेटमेंट अगर exception आएगा इस स्टेटमेंट में तो कैच ब्लॉक ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा और फिर उसके बाद हेलो Java ये स्टेटमेंट प्रिंट होगा। अब इसे एग्जीक्यूट करते हैं, right click, run as Java application. तो ये देखिए नंबर फॉर्मेट exception आया। फॉर इनपुट स्ट्रिंग ABC को वो इंटीजर में कन्वर्ट पार्स इंटीजर में पार्स नहीं कर सकता, इसीलिए यहाँ पे नंबर फॉर्मेट exception आया है। तो ये होता है नंबर फॉर्मेट exception. अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं array index out of bound exception. अब ये क्या होता है, जब एरे अपने साइज को एक्सीड कर जाता है तब ये exception आता है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे एक एरे क्रिएट करते हैं int a equals new int और इसमें हम साइज दे देते हैं फाइव। तो यहाँ पे हमने एक एरे क्रिएट किया है जिसका साइज है फाइव, मतलब ये सिर्फ फाइव एलिमेंट्स ही स्टोर कर सकता है, ये एरे सिर्फ फाइव एलिमेंट ही स्टोर कर सकता है। अब हम अगर यहाँ पे फाइव से ऊपर के इंडेक्स पे अगर हम एरे को स्टोर, इसमें कोई वैल्यू स्टोर करना चाहें, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम सेवन दे देते हैं, अगर हम सेवेंथ इंडेक्स पे अगर हम कोई वैल्यू स्टोर करना चाहेंगे तो क्या होगा, एरर आएगा, क्योंकि ये एरे सिर्फ फाइव एलिमेंट ही स्टोर कर सकता है। यहाँ पे हम जीरो से लेकर फोर तक ही वैल्यू दे सकते हैं, इवन हम फाइव भी नहीं दे सकते, क्योंकि एरे की इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है, zero one two three four. तो यहाँ पे हम या तो जीरो दे सकते हैं, या तो हम वन दे सकते हैं, या तो टू दे सकते हैं, या तो थ्री दे सकते हैं, या तो फोर दे सकते हैं, या तो फाइव दे सकते हैं। ये हमारे टोटल हो गए जीरो से लेके या तो फोर दे सकते हैं, फाइव भी नहीं दे सकते। Zero one two three four, five elements हो गए हमारे। इसमें हमें जीरो से स्टार्ट होती है एरे की इंडेक्सिंग, एरे की इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे इंडेक्स या तो जीरो हो सकता है, या तो हम वन दे सकते हैं इंडेक्स, या तो हम टू दे सकते हैं, या तो हम थ्री दे सकते हैं, या तो हम फोर दे सकते हैं, फोर दे सकते हैं। ये हमारे फाइव एलिमेंट्स यहाँ कंप्लीट हो गए, one two three four and five, क्योंकि इसका साइज हमने यहाँ पे फाइव रखा है। अगर हम फाइव से ऊपर की वैल्यू देंगे तो यहाँ पे एरर आएगा, यहाँ पे एरर आएगा। एरर क्या आएगा, array index out of bound exception, क्योंकि ये जो एरे है ये सिर्फ जीरो से फोर तक ही इंडेक्स एक्सेप्ट कर सकता है, क्योंकि इसका साइज हमने फाइव दिया है। एग्जीक्यूट करके देखते हैं, right click, run as Java application, और पहले वाला ये कोड हम कमेंट कर देते हैं।
और ये हेलो Java इस स्टेटमेंट को हम इसके बाद लिख देते हैं। तो यहाँ इसको एग्जीक्यूट करते हैं, right click run as Java application. तो ये देखिए यहाँ पे index six out of bound for length five, length हमने यहाँ पे एरे का दिया है फाइव और हम यहाँ पे हम इंडेक्स सिक्स यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये आउट ऑफ बाउंड exception आ गया, ये हम नहीं कर सकते। यहाँ पे हम अगर फोर देंगे तब कोई एरर नहीं आएगा। ये देखिए कोई एरर नहीं आया, पर अगर हम फोर से ऊपर की वैल्यू देंगे तो यहाँ पे एरर आएगा, out of bound exception error आएगा। ये देखिए एरर आ गया। तो हमें इसको हैंडल करना है ट्राई कैच ब्लॉक यूज करके। तो ट्राई और कैच कर लेते हैं exception को। exception है हमारा array index out of bound exception. Print कर लेते हैं exception को, प्रिंट कर लिया। एक बार इसको इंडेंट कर लेते हैं, control A and control I. तो अब यहाँ पे हमने चूंकि exception को हैंडल कर लिया, तो यहाँ पे कैच होने के बाद exception और exception मैसेज प्रिंट होने के बाद हमारा ये वाला जो स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। इसे एग्जीक्यूट करके देखते हैं, right click run as Java application. तो ये देखिए यहाँ पे exception आया, वो कैच हो गया और हमारे नेक्स्ट स्टेटमेंट भी एग्जीक्यूट हो गया। अगर हमने exception को यहाँ पे हैंडल नहीं किया होता ट्राई कैच यूज़ करके तो हमारा ये वाला जो हेलो Java वाला प्रिंट स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट नहीं होता। तो हमने ये फोर टाइप्स के run time error, run time exception हमने डिस्कस किए। सबसे पहला था अर्थमेटिक, फिर नल पॉइंटर exception. पहला हमने डिस्कस किया अर्थमेटिक, फिर null pointer exception, array index out of bound exception और हमने एक और नंबर फॉर्मेट exception. हमने चारों टाइप्स के exception को हमने आज डिस्कस किया। अब हम finally ब्लॉक कैसे एग्जीक्यूट होता है, finally ब्लॉक ब्लॉक का क्या यूज होता है, अब हम ये समझते हैं। उसको समझने के लिए हम ऐसा करते हैं, हम ये वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब इस एग्जाम्पल में अगर exception आता है, यहाँ पर हम एक finally ब्लॉक डाल देते हैं और इस स्टेटमेंट को हम finally ब्लॉक के अंदर ले लेते हैं और यहाँ लिख देते हैं finally ब्लॉक एग्जीक्यूटेड। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे पहले ट्राई स्टेटमेंट है, जो भी हमारा exception वाला कोड है वो हमने यहाँ पे डाल दिया। अगर exception अकर होगा तो ये कैच ब्लॉक में जाएगा और अगर exception अकर नहीं होगा, अगर exception अकर नहीं होगा तो finally ब्लॉक में जाएगा। तो अगर exception अकर होगा तो पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, फिर finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। और अगर exception अकर नहीं होगा तो सीधा क्या होगा, अगर exception अकर नहीं होगा तो सीधा फाइनल ब्लॉक ही एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो फाइनल ब्लॉक दोनों ही केस में एग्जीक्यूट होगा। अगर exception अकर होता है तो कैच ब्लॉक के बाद एग्जीक्यूट होगा, और अगर exception अकर नहीं होता है तो डायरेक्टली finally ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा, ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होगा। यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट, प्रिंट स्टेटमेंट और डाल देते हैं, कैच ब्लॉक। तो अब इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं, क्योंकि अभी जो हमने यहाँ पे ये कोड लिखा है इसमें तो exception अकर होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने एरे का जो यहाँ पे साइज दिया है वो हमने यहाँ पे एरे फिफ्थ इंडेक्स पे हमने यहाँ पे वैल्यू असाइन करने की कोशिश की है जो आउट ऑफ बाउंड है, इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड है। तो हम इसे एग्जीक्यूट करते हैं, यहाँ पे exception अकर होता है, देखते हैं क्या होता है। ये देखिए exception अकर हुआ, पहले यहाँ पे कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ और फिर finally ब्लॉक यहाँ पे एग्जीक्यूट हुआ। पहले यहाँ पे कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ, यहाँ पे ये पूरा मैसेज आया है कैच ब्लॉक। यहाँ पे हम थोड़ा सा स्पेस और दे देते हैं, यहाँ पे हम थोड़ा स्पेस और दे देते हैं। अब फिर से एक बार इसको एग्जीक्यूट करते हैं ताकि ये जो मैसेज आया है वो थोड़ा क्लियर हो जाए। अब ये देखिए पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ, क्योंकि जब ये ट्राई ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ तो यहाँ पे exception आया, इस कोड में यहाँ पे exception आया, इस स्टेटमेंट में यहाँ पे exception आया। Exception अकर होते ही कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ और कैच ब्लॉक के बाद फिर finally ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ। जब कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ तो ये वाला स्टेटमेंट कैच कैच ब्लॉक का जो पूरा स्टेटमेंट है वो प्रिंट हुआ और उसके बाद फिर finally ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ तो ये finally ब्लॉक एग्जीक्यूटेड वाला स्टेटमेंट यहाँ प्रिंट हुआ। अब यहाँ पे exception अगर नहीं आएगा तो क्या होता है, यहाँ पे हम इसको करेक्ट इंडेक्स दे देते हैं, इंडेक्स फोर कर देते हैं। अब यहाँ पे हमने करेक्ट इंडेक्स पास किया तो यहाँ पे कोई exception नहीं आएगा। अब exception नहीं आएगा तो ये वाला जो कैच ब्लॉक है ये एग्जीक्यूट होगा ही नहीं, ये वाला जो कैच ब्लॉक है ये एग्जीक्यूट होगा ही नहीं, सीधा finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, सिर्फ एक ही प्रिंट स्टेटमेंट आएगा finally ब्लॉक एग्जीक्यूटेड वाला। Right click, run as Java application, इसका आउटपुट चेक करते हैं। ये देखिए exception नहीं आया तो सिर्फ यहाँ पे finally ब्लॉक ही एग्जीक्यूट हुआ, कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं हुआ। अब इसको एक और एग्जाम्पल से समझते हैं, इस कोड को हम कमेंट कर देते हैं। एक पहले वाला एग्जाम्पल लेते हैं, नंबर फॉर्मेट exception का एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको अनकमेंट कर देते हैं और यहाँ पर भी हम finally ब्लॉक एक हम डाल देते हैं। अब यहाँ पे चूंकि हमने ए बी सी दिया है जो कैरेक्टर सीक्वेंस है, तो यहाँ पे exception अकर होगा तो कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो कैच ब्लॉक में भी एक प्रिंट स्टेटमेंट डाल देते हैं, यहाँ पे कैच ब्लॉक में एक प्रिंट स्टेटमेंट डाल देते हैं।
तो जब exception अकर होगा तो ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, जिसमें हमारे दो स्टेटमेंट है। पहला एक प्रिंट स्टेटमेंट है कैच ब्लॉक के लिए और दूसरा एरर exception मैसेज जो है उसको हमने प्रिंट किया है। और फिर कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट होने के बाद ये finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। अब इसे रन करते हैं, right click, run as Java application. तो ये देखिए अभी चूंकि इसमें exception आया तो पहले कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ, फिर जो exception मैसेज था वो प्रिंट हुआ, फिर उसके बाद finally ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ। अब यहाँ पे हम स्ट्रिंग कैरेक्टर सीक्वेंस की जगह यहाँ पे हम एक नंबर सीक्वेंस डाल देते हैं वन टू थ्री। तो अब चूंकि ये नंबर सीक्वेंस है वो यहाँ पे exception नहीं आएगा, यहाँ पे पार्स इंट ये करेक्टली पार्स कर पाएगा इस, इस स्ट्रिंग को, तो यहाँ पे कोई exception अकर नहीं होगा। चूंकि exception अकर नहीं होगा तो ये कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होगा, सिर्फ finally ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। रन करके देखते हैं, right click, run as Java application. तो ये देखिए यहाँ पे ये जो नंबर सीक्वेंस हमने दिया था स्ट्रिंग वेरिएबल में वो पास हो गया और यहाँ पे प्रिंट हो गया वन टू थ्री, और उसके बाद ये कैच ब्लॉक स्किप हो गया क्योंकि exception नहीं आया, और फिर हमारा फाइनल ब्लॉक एग्जीक्यूट हो गया। तो इस तरीके से हम try catch और finally कीवर्ड को हम यूज़ करते हैं exception handling में। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि try catch और finally कीवर्ड का क्या मतलब होता है, इसको हम किस तरीके से कोड में यूज़ करते हैं exception हैंडल करने के लिए। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.